पुलिस मौके पर पहुँच गई को सख्त कारूनी कारवाई के आश्वासन दिये गए हैं परिजनों की तहरीर के बाद पुलिस मुकदमा दर्च कर मामले की जार्च में जुट गई है कोतवाली थना शेत्र निवासी साजित की सेंटर पॉइंट पर दूर डेरी का काम है उनका घर कोतवाली के खाई दूरा में है जहां सारा परिबार रहता है शनिवार को उनकी दोत्पो निवासी बिभायता बेहन उनके घर पर आई थी इस दौरान उनकी धाई साल की बच्ची घर पर खेल रही थी उनकी बेहन ने बच्ची को कई बार आवाज दी लेकिन उसने सुना नहीं आरोप है कि उसके बाद स परिबार को ही परिबार के लोगों ने बच्ची को जेन मेडिकल कॉलेज में भरती कराया था यहाँ पर बच्ची का इलाज चला हा था लेकिन डविबार को बच्ची की मौत हो गई इसके बाद परिबार के लोगों का रोरोकर बुरा हाल हो गया वहीं बच्ची की माने अपनी मेरी बच्ची मेरे पास खेल लई थी मेरी नंद की बेटी आया थी उम्रा वो उसको पोजिया के पास ले गई नीचे ले आगा उस बच्ची को मारा है मार के मैं उनको आवाज दे रही हूं मेरी बच्ची को मुझे वापस दे दो मेरी बच्ची को मुझे वापस दे दो उन्ह पर ने दो साल की बेटी है उसके बाद में उपर आई उसकी हालत भी गड़ लही थी वह मैं इसको मलखान लेकर पहुंची मलखान वारों नहीं कहा थी मेंडिकल ले जाओं फिर मेंडिकल लेकर पहुंची उस बच्ची ने वहां दम तोड़ दिया पर चाहिए जी में एक चाहती हूँ मेरी बच्ची के जो मुझलिम जल से जल पकड़े जाएं जाया यूँ अधाने वाली नगर पर आज रातरी लगब बग साड़े ग्यारा बजे एक अबजाल पुत्र इब्राहिम के तोरा तहरीर दी गए उनके दोरा बताया गया कि उनकी नातिन जो दो अश्गी थी उसको उसकी बुआ के द्वारा जमीन पर फेक दिया गया जिससे कि उसकी मृत्ति हो गई इस संबंद में प्राग तहरीर के आधा पोस्ट मार्टम जो रिपोर्ट आएगी उसके अनुसार से अन्यवाश्य दिक्कारवाज अमल में लाई जाएगी